सिर्फ एक मिनट में अपने बी.पी को मैनेज करें, टेंशन, डिप्रेशन, स्ट्रेस और एंग्जाइटी को मैनेज करें, सिर्फ एक मिनट में। इससे ज़्यादा नहीं करनी है एक्सरसाइज, एक ही मिनट करनी है। जैसे आपको लग रहा है बी.पी बड़ा बड़ा है, एंग्जाइटी है, डिप्रेशन का अटैक है, डिप्रेस डिप्रेस लग रहा है, मायूस मायूस लग रहा है, तो आप देखो इस एक्सरसाइज को सिर्फ एक ही मिनट करना, अभी करना और देखना आपको कैसा महसूस हो रहा है। कोई काउंटिंग फाउंटिंग नहीं करनी, इतने तक ब्रीथ लेनी, इतने तक छोड़नी, कुछ नहीं करना, नथिंग। जैसा मैं बता रहा हूँ बिल्कुल वैसे ही करना है, जैसा बता रहा हूँ ना बिल्कुल वैसे ही करना, सेम टू सेम, और सिर्फ एक ही मिनट करना है। बस आठ दस ब्रीथ लेनी है और मुंह से छोड़नी है, ठीक है। कोई काउंटिंग नहीं करनी, कुछ नहीं करना। आठ दस ब्रीथ लेनी है, मुंह से छोड़नी है और एक दस बीस सेकंड के लिए आँख बंद करके बैठ जाना। आप देखना कितना फ्रेश फ्रेश फील करने लगोगे आप। इसको आप कहीं भी कभी भी कर सकते हो, कहीं भी कभी भी। तो आप देखोगे इमीडिएट इंस्टेंट एनर्जी फील होने लगी, आपका बढ़ा हुआ ब्लड प्रेशर नीचे आ गया, एंग्जाइटी का जो अटैक हो रहा था वो भी ख़त्म हो गया, जो आप डिप्रेस डिप्रेस फील कर रहे थे वो भी ख़त्म हो गया, ठीक है ना। ये छोटे छोटे वीडियो ये ज़िंदगी में कमाल कर सकते हैं। छोटी छोटी एक्सरसाइज जीवन बदल सकती है। और इसके साथ साथ पॉजिटिव भी सोचते रहिएगा। मैं एकदम फिट हूँ, मैं एकदम फ्रेश हूँ, मुझे बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। मैं एकदम फिट हूँ, मैं एकदम फ्रेश हूँ, मुझे बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। मैं एकदम फिट हूँ, मैं एकदम फ्रेश हूँ, मुझे बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। मैं एकदम फिट हूँ, मैं एकदम फ्रेश हूँ, मुझे बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। सिर्फ पाँच बार ये बोल देना और फिर देखना क्या फ़र्क पड़ता है। आप अभी से करना, ये लाइनें भी बोलना और फिर वीडियो के नीचे अपना एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर लिखना। आपके कमेंट देखकर ही दूसरे ये समझते हैं कि भाई वीडियो सचमुच काम करता है या नहीं करता है। हम ऐसे ही लोग हैं, जब तक दूसरा ना कह दे कि इस काम को करने से फ़ायदा है तब तक हमें यकीन नहीं आता। हमने खुद कभी किसी काम को स्वयं करके देखा ही नहीं, और देखा और अगर उसका फ़ायदा भी हुआ तो हम दूसरे को बताना भी नहीं चाहते, हम तो उसे छुपा कर रखना चाहते हैं। तमाम ऐसे लोग जिन्हें फ़ायदा होता है, मैं उनको बोलता हूँ वीडियो फीडबैक बना कर दीजिए। तो आप यकीन मानो सौ में से एक आदमी भी तैयार नहीं होता वीडियो फीडबैक भेजने के लिए। पता नहीं ऐसा क्यों होता है, वो मेरी समझ में नहीं आता। आप ज़रा सोचो, अगर मैं भी अपने सकारात्मक अनुभव, अपनी टेक्निक, अपनी ट्रिक्स वीडियो में नहीं बताता, या फिर मेरे जैसे हज़ारों लाखों लोग तरकीबें जो आपको बताते हैं, कुकिंग की रेसिपी शेयर करते हैं, एक्सरसाइजेज बताते हैं, पॉजिटिव चीज़ें बताते हैं, अगर वो सब इस ज्ञान को छुपा कर रखते तो कितने ज्ञानवान हो पाते आप और कितने ज्ञानवान हो पाते हम। अच्छा लगा हो वीडियो तो ज़रूर लाइक कीजिएगा, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।